TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Toronto की शहरी हुकूमत के दफातर चार जनवरी से दोबारा खुल जाएंगे। मेयर जॉन टोरी का कहना है कि सूरत हाल बेहतर होने पर मुलाजमीन को वापस दफातर आने को कहा है। इस अमल से दूसरे इदारों को भी हौसला अफजाई होगी। ओमिक्रोन के फैलाव का ख़तरा, कनाडा ने मज़ीद तीन ममालिक पर पाबंदियाँ आयद कर दी। मिस्र, नाइजीरिया और मलावी के शहरियों पर कनाडा में दाखिले पर पाबंदी आयद की गई। पाबंदी का शिकार होने वाले अफ्रीकी ममालिक की तादाद दस हो गई है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी का सिलसिला जारी। मरीजों की मजमूई तादाद सत्रह लाख पचानवे हज़ार छः सौ उनतीस तक जा पहुँची। हलाकतें उनतीस हज़ार सात सौ चौदह हो गईं। अमरीका ओमिक्रोन वेरिएंट का पहला केस रिपोर्ट। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी का रुझान। अमरीकी स्टॉक मार्केट्स में भी मंदी। तालिबान से सरहदी झड़प गलत फहमी का नतीजा थी। ईरान हुकाम का कहना है कि सरहद पर हालात मामूल के मुताबिक हैं। ईरान अफगान सरहदी झड़प में कोई ज़ख्मी नहीं हुआ। बरतानिया में तूफ़ान, तीस हज़ार घर पाँच रोज़ से बिजली से महरूम। बरतानिया में बर्फानी तूफ़ान के बायस मुख्तलिफ हादसात में तीन अफराद हलाक। हुकाम का कहना है कि बिजली की बहाली में मज़ीद वक्त लगेगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस से 26 करोड़ अड़तीस लाख चौरानवे हज़ार नौ सौ सत्रह अफराद मुतासर। वायरस से अमवात बावन लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ उनहत्तर हो गए, जबकि तेईस करोड़ बयासी लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ सतासी कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब ख़बरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नरम, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
Toronto के शहरी हुकूमत के तमाम दफातर ज़्यादा से ज़्यादा सलाहियत के साथ जनवरी में दोबारा खुल जाएंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
टोरंटो के शहरी हुकूमत के अपने तमाम दफातर ज़्यादा से ज़्यादा सलाहियत के साथ जनवरी में दोबारा खुल जाएंगे और सूबे में कोरोना वायरस की एक नई किस्म की हंगामी सूरत हाल के बावजूद शहर अपने मुलाजमीन से कम अज़ कम जुज़ वक्ती तौर पर दफ्तर में वापस आने को कहेगा। टोरंटो के मेयर जॉन टॉरी का कहना है कि शहर के दफातर चार जनवरी दो हज़ार बाईस को तमाम मुलाजमीन के लिए दोबारा खुल जाएंगे। उन्होंने कोविड नाइन्टीन ब्रीफिंग में कहा, टोरंटो के शहर के दफातर की इमारतें सेहत आमा के उसूलों के तहत मुमकिन हद तक खुली रहेंगी और काम की सलाहियतें खुद ब खुद बढ़ जाएंगी। जैसे ही वबाई बीमारी के खात्मे और काम की जगहों पर जिस्मानी दूरी के तकाज़ों में सूबाई हुकूमत की तरफ से तब्दीली की जाएगी। जॉन टॉरी ने मजीद कहा कि शहरी इंतज़ामिया के मुलाजमीन को जो फ़िलहाल घर से काम कर रहे हैं, उन्हें हाइब्रिड वर्किंग मॉडल पर दफ्तर में वापस आने की इजाज़त होगी। अंदाज़ा है कि ज़्यादातर अमले के अरकान हफ्ते में तीन दिन दफ्तर में और बाकी हफ्ते घर पर काम करेंगे। टोरंटो के तकरीबन पिछहत्तर फीसद मुलाजमीन जिनके पास घर से काम करने का ऑप्शन नहीं है, वो पूरी वबाई बीमारी के दौरान काम पर आ रहे हैं और पच्चीस फीसद घर से काम करने के काबिल हो गए हैं। जॉन टॉरी ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि इस इकदाम से दूसरे आजरों को अपने काम की जगह दोबारा खोलने की तरगीब मिलेगी। जॉन टॉरी ने कहा, मुझे यकीन है कि ये निजी और सरकारी दोनों शोबों में दीगर काम की जगहों के लिए एक अहम इशारा है कि हम बाहिफाजत वापस लौट सकते हैं और मईशत की बुनियादी अमल को बहाल कर सकते हैं और महफूज तरीके से कर सकते हैं।
कनाडा ने कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के फैलाव के खदशे के बायस मिस्र, नाइजीरिया और मलावी के शहरियों पर कनाडा में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कनाडा ने कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के फैलाव के खदशे के बायस मिस्र, नाइजीरिया और मलावी के शहरियों पर कनाडा में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। इस पाबंदी का ऐलान कनाडा के वजीर सेहत ने किया, जिसके बाद कनाडा की हुकूमत की तरफ से ऐसी पाबंदी का निशाना बनने वाले अफ्रीकी ममालिक की तादाद दस हो गई है। वजीर सेहत ने मजीद बताया कि वो गैर मुल्की शहरी जिन्होंने पिछले दो हफ्तों में ऐसे ममालिक में वक्त गुजारा है जिन पर पाबंदी आयद की गई है, तो वो कनाडा में दाखिल नहीं हो सकते। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वजीर सेहत ने फहरिस्त में तौसी का ऐलान करते हुए कहा कि कनाडा के शहरी और मुस्तकिल रिहायशी जो वतन वापसी से दो हफ्ते कबल इन ममालिक से गुजरे थे, हवाई अड्डे पर पहुंचने पर उनका टेस्ट किया जाएगा और उनके नताइज मालूम होने तक करंतना में रखा जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि रियासत हाय मुत्तहिदा के अलावा दीगर ममालिक से कनाडा जाने वाले तमाम मुसाफिरों का हवाई अड्डे पर कोविड नाइन्टीन का टेस्ट किया जाएगा, कतई नज़र इसके कि उन्हें वैक्सीन लगाई गई है या नहीं, और उनके नताइज आने तक उन्हें खुद से अलग थलग रहने की ज़रूरत होगी।
ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद छः लाख उन्नीस हज़ार दो सौ सत्तर तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद सत्रह लाख पचानवे हज़ार छः सौ उनतीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें उनतीस हज़ार सात सौ चौदह हो गईं। मुल्क भर में सत्रह लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद छः लाख उन्नीस हज़ार दो सौ सत्तर तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद दस हज़ार पाँच है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख उनचास हज़ार तीन सौ सड़सठ है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार पाँच सौ इक्यासी तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में तीन लाख पैंतीस हज़ार छः सौ सतहत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार दो सौ पचपन अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख अट्ठारह हज़ार आठ सौ एक है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार तीन सौ चालीस है।
सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के बाद अमरीका में भी कोरोना की ओमिक्रॉन वेरिएंट का पहला केस सामने आ गया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद अमरीका में भी कोरोना की ओमिक्रॉन वेरिएंट का पहला केस सामने आ गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मुतासरा शख्स जनूबी अफ्रीका से 22 नवंबर को अमरीका आया था। व्हाइट हाउस के मुताबिक ओमिक्रॉन से मुतासरा शख्स वैक्सीन का कोर्स मुकम्मल कर चुका था। मरीज़ का इलाज जारी है। दूसरी जानिब आलमी इदारा सेहत के सरबराह टेड्रोस एडहोनॉम ने कहा है कि तमाम ममालिक पुरसकून रहकर ओमिक्रॉन के ख़िलाफ़ हकीकी इकदाम करें। उन्होंने कहा कि नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से मुतालिक अभी बहुत से सवालात जवाब तलब हैं। तमाम ममालिक मंतकी, मुतनासिब और ख़तरे में कमी लाने वाले इकदाम करें। ओमिक्रॉन के फैलाव के सबब आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी का रुझान जारी है। अमरीकी स्टॉक मार्केट्स भी मंदी का शिकार हो गई। अमरीकी खाम तेल की कीमतों में फ़ी बैरल इकसठ सेंट कमी हुई, जिसके बाद कीमत पैंसठ अशारिया सत्तावन डॉलर फ़ी बैरल हो गई। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में अड़सठ अशारिया सतासी डॉलर फ़ी बैरल हो गई। अमरीका में ओमिक्रॉन का पहला केस सामने आने के बाद अमरीकी स्टॉक मार्केट्स भी मंदी का शिकार हो गईं। डाउ जोन्स में 460 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई। एस एंड पी 500 के शेयर्स एक अशारिया दो फ़ीसद, नस्दाक कंपोजिट इंडेक्स एक अशारिया आठ फ़ीसद गिर गई।
ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान सईद ख़तीबज़ादा का कहना था कि अफ़गानिस्तान के सरहदी इलाकों के रिहायशियों की नकल हरकत से गलत फहमी हुई और सरहद पर फायरिंग का तबादला हुआ। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ईरान ने कहा है कि तालिबान और ईरान की फोर्सेस में सरहदी झड़प गलत फहमी के नतीजे में हुई। ईरान के वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान सईद ख़तीब ज़ादे का कहना था कि अफ़गानिस्तान के सरहदी इलाकों के रिहायशियों की नकल हरकत से गलत फहमी हुई और सरहद पर फायरिंग का तबादला हुआ, लेकिन अब सरहद मामूल के मुताबिक है।
ईरान और अफगानिस्तान की सरहद पर गुज़िश्ता रोज़ झड़प हुई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तालिबान ने ईरानी शहरियों की जानिब से मुबैना तौर पर सरहद पार करके अफगान इलाके में आने पर फायरिंग की जवाबी कार्रवाई में ईरानी फोर्सेस ने शेलिंग की। सरहदी झड़प में कोई ज़ख्मी नहीं हुआ। तालिबान हुकूमत के नायब तर्जुमान ने नमरूज के सरहदी इलाके में झड़प की तस्दीक की थी, ताहम तफसीलात नहीं बताई। मुकामी मीडिया के मुताबिक तालिबान की जानिब से तीन सरहदी चौकियों पर कब्जे का दावा किया गया है, जबकि तालिबान ने मजीद फौजी कुमक भी तलब कर ली है। उधर ईरानी मीडिया का कहना था कि अफगान सूबे नमरूज के करीब ईरानी बॉर्डर गार्ड्स और तालिबान की झड़प दोपहर में शुरू हुई थी।
बरतानिया के शुमाली इलाकों और स्कॉटलैंड के कुछ इलाकों में एक हफ्ते कबल आने वाले तूफ़ान के बाद से तीस हज़ार घरों को बिजली की फराहमी मुनक़ता है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
बरतानिया में बर्फबारी और तूफ़ानी हवाओं के पाँच रोज़ बाद भी तीस हज़ार घर बिजली से महरूम हैं। बरतानवी मीडिया के मुताबिक बरतानिया के शुमाली इलाकों और स्कॉटलैंड के कुछ इलाकों में एक हफ्ते कबल आने वाले तूफ़ान के बाद से तीस हज़ार घरों को बिजली की फराहमी मुनक़ता है। बिजली फराहम करने वाले इदारे के हुक्काम का कहना है कि तीस हज़ार घरों को बिजली की बहाली में मज़ीद वक्त लग सकता है। बरतानिया में बर्फानी तूफ़ान और हवाओं से मुख्तलिफ हादसात में तीन अफराद हलाक हुए थे।
कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक आठ लाख पाँच हज़ार चार अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद छब्बीस करोड़ अड़तीस लाख चौरानवे हज़ार नौ सौ सत्रह तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात बावन लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ उनहत्तर हो गई, जबकि तेईस करोड़ बयासी लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ सत्तासी कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक आठ लाख पाँच हज़ार चार अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ पचानवे लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ बाईस हो चुकी है। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ चौबीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ छियालीस लाख छः हज़ार पाँच सौ इकतालीस मरीज सामने आ चुके हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात सतहत्तर हज़ार अड़तीस तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस सतासी लाख पचानवे हज़ार पाँच सौ अट्ठासी हो चुके हैं। ईरान में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख उनतीस हज़ार आठ सौ तीस हो गई, जबकि इसके कुल केसेस अट्ठासी लाख अट्ठारह हज़ार एक सौ चवालीस हो गए। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में साठवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार आठ सौ सैंतीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख उनचास हज़ार सात सौ छियासी तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.